तो भारती जन्ता पाटी की सूची आती है कि यह घुबरा जाती है, यह बोलते हैं कि अब हम क्या करें, next step क्या है हमारा, हमारी पूर खुल जाए, उसके बाद इन्होंने क्या बोला कि हम ढवेदान जेना चालू करें, तो ब्लॉक इस्तर पी आवेदान आते हैं, 2790 आवेदान आते हैं, उसको भेशते हैं नवसकार अश्रपों क्रेंड एसीन की खास बेश्कस में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हैं और सबसे पहले नवरात्र पर्व की सभी शहरवासियों को हारदिक बढ़ाई शुक्कामना है जह दर्शा को अभी अभी हमने गणेशों सो पर्व बनाया और अब नवरात्र पर्व की धूम चल रही है आने वाले दिनों में दशेरा पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतिक पर्व दशेरा मनाया जाएगा उसके बाद दिपावरी इन सभी में एक पर्व हमारा लोक तंत्र का पर्व है जहां मैं बात कर रही हूं चुनाओ की विधान सभा चुनाओ जो हमारे आगामी दुनों में होने वाले पर्व की तरह है इस पर्व में भी आप सभी भाग लें और अपनी भागी दारे दें अपने मत का प्रयोग करें और अपना उम्मीद्वार अपना मन चाहा प्रत्यार्शी उम्मीद्वार चुल कर लाए आज हमारे स्टूडियो में मौजुज हमारे साथ हैं केश चोहांसर, प्रदेश प्रवक्ता, चिला उपाधियाः भार्ती जन्ता पार्टी, चुनावी चर्चा के साथ कुछ धार्विक चर्चा भी हम इंसे करेंगे, इसलिए आज इनके कम समय में हमने इनको आमनतित किया है आपके दर्शकों को भी और आपको भी नवरात्र की बहुत बहुत हाल देख शुक कामना है और बदाएंगे चुनावी समर चर्चा रहा है आप देखेंगे चारो तरब दुर्गोषव की द्वूम है और साती साथ चुनावी जो समीकरान बन रहे है जिलिए सही प्रदेश में उसके लिए क्या कहना चाहेंगे जैसे कि भाजपा ने तर प्रत्याशिक होशित कर ही दिए लग भग ले शाहिन जी तो भारती जिल्ता पाटी की सूची आती है तो यह घबरा जाती है यह बोलते हैं कि अब हम क्या करें नेक्ट इस्टेट क्या है हमारा हमारी पूर खुल जाए उसके बाद इन्होंने क्या बोला कि हम ब्लॉक इस्तर पे हम आवेदन देना चालू करेंगे तो ब् स्क्रीनिंग कमिटी से यह केंदरी कमिटी में उसको भेजते हैं जो स्क्रीनिंग करके 273 लोगों का स्क्रीनिंग होता है पैनल बनाया जाता है और तीस नाम जाते हैं उपर तो तीस नाम जब जाते हैं तो वहां पर से यह बोलके वापिस भेज दिया जाता है कि आ जो प्रक्रिया नहीं दूसरी प्रक्रिया है। दूसरी मैं यह बात बोलना चाहता हूँ कि अभी जो यह तीस लोगों की जो इस लिस्ट आई है। Congress ने बोला कि हम पितरपक्ष की कारण नहीं कर रहे हैं। और हम जैसे ही पितरपक्ष खतम होगा वैसे ही चालू कर दें। और यह तीस लोगों की अभी दिश्ट उसमें से अधितर तो आपके सिटिंग मेले ही हैं। और आपने सिर्फ आठ विदायकों की टिकेट कटी। उसमें से भी चार लोगों को आपने नया एड़ किया। इसका मतला यह है कि बारा परसेंट आपने एड़ किया है नयू फेसे को। अब मेरे को यह बताइए कि जब उद्रपूर में राहुल गादी जी बोत गये हैं कि हम 50 प्रतिशत युवाओं को हम मौका देंगे। तो आपके 50 प्रतिशत कहा हैं। जबकि बारती जन्ता पार्टी ने तो यह करके दिखा दिया है कि 85 में से 43 लोगों को 50 लगबख 50 से उपर प्रतिशत लोगों को टिकिट दी है नहीं यू फेसे को। तो आपकी यूँ है कहा है। आपके जो लिष्ट निखनी है उसमें 50 प्रतिशत से उपर जो है वो 70 से 72 प्रतिशत लोग हैं। और उसमें से भी 60 साल से 74 साल तक 14 प्रत्याशी हैं आपके। तो आपने ठगने की कोशिश की अपने जन्ता को भी और अपने कार्यकरताओं को भी। आपने कार्यकरता की ठगने की बाते हैं। अभी हम प्रदेशतर पर बात कर रहते हैं। चिला स्थर पर करना चाहें। नगे दुर्णी जीला कभी संसर्टिव कहलाता है अब में भारतिशता पार्टी की प्रत्याशी की बात करें। तो गजेंद्र यादाव एक चहरा है, हमने ऐसे सोशल गिजिया में देखा दिने, और हमने सब भी किया है, काफी लोगों से पुष्टाज भी किया है, गजेंद्र यादाव एक वो चहरा है, जिसे आम जनता पहचानने से इंकार करती है, दिखे, जब भी कोई न्यूफेस य जानती है, यह पुसिबल नहीं रहता है, लेकिन गजेंद्र यादाव जी बहुत पहले से हमारे संगठन में निरंतर लगे हुए हैं, और जमीनी कार्य करता है, उन्होंने बूत लेवल से देकर यहां तक का सफ़र तै किया हुआ है, तो ऐसा नहीं है, और भारती जनता पा तो इंडिया टीम के लिए जनता है, वो लग पड़ती है, उसका सपोर्ट करती है, और उसके बाद गजेंद्र जी जो है, निश्चिती रूप से जैसे आसे समय आता जाएगा, तो उनकी एक्टिविटीज भी सामने आएगी, बहुत ही अच्छे हैं, और बहुत ही हाड़ जो कि हमारे दुर्ग शेर के लिए बहुत ही अच्छे प्रद्याशी है, जिने की सांसत विजय भगे, पाटन प्रदेश के मुखे मंत्री के क्रीगराम से चुनाओ मैदान पे है, वहाँ पर बगेल वर्स बगेल ऐसा आपड़ा सामने आ रहा है किसी अन्य, बगेल का भी व जनता किसको देखती है कि जनता ये देखती है कि विपक्ष की भूमी का किसने अच्छे से निभाई है, विजय भगेल जी हमारे पूरे भारत में ऐसे टॉप 10 की लिस्ट में आते हैं जिन्होंने सारवाधिक वोटों से सांसत का चुनाओ जीता था, और हमारे 36 गड़ में स हम यह भी देख सकते हैं कि कहीं न कहीं उनकी लोग प्रेदा वहां पर है और मूलता पाटन उनका जो ग्री ग्राम है वो पाटन ही है तो वहां पर लोग बहुत ज्यादा चाहते हैं और पहले भी भुपेश बगेल जी को हरा दिये और जब भी उनको शिकस्ट भी मिली भु आपने था वर्ट लगाया था जीता था लेकिन वर्टमान में अभी का का की बयार ज्यादा देखी जारी है लोगों की जुबात पर का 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 ही ज्यादा वह ऐसे में जो वहां के जो संसद अभी वहां पर दामेदारी करने के लिए कितने उनको चुनोतियों को सामना करना षब कोई है तो अनके चुनावी रहती हैं और यहां पर zrobić बकेश बगेल जी के लिए भी चुनाती है विज़ा बजय जी की मिंड़ी कमल जूर्चां वेली यह क्यों की के विजय बगेल की अब गगेल जया रही है जंता उने बहुत ही सराखों पे बिठा रही है और उनका काम देख चुकी वह जमीनी कारिकरता रहे हैं बुबेश बगेल जी ने जो पहले जो वादे किए जो पहले वादे कियो उनको उसको कही न कहीं वो पूर्ण करने में वो अक्षम रहो और ये सब गोटाला ले लिजिए आपरेद गोटाला ले लिजिए जमीन गोटाला ले लिजिए पीसी गोटाला ले लिजिए डीमेफ फंड गोटाला ले लिजिए क्या पीसी के वहां की जो पार्टन की जो नौजवान हैं क्या वो जो पीसी की तैयारी कर रहे थे तो क्या वो और चिताने में और हराने में मदद करते हैं। दुरुग रामिट के अगर बात करें। तो पुराना चहरा कहलें। यहां पर एक लंबी पारी अपनी राजनीती में खेले वे राजय की ग्रीह मंत्रिदान भर साहु। वहां से चुनावी मैदान में हैं। दुर्ग्रामिन्ट से ऐसे में भार्ती जनता पार्टी अपना कैसा वर्चस बचा पाएगी। कि में बात यह कि जो तामरजा साहूजी हैं वो गुडबाजी के चलते हो या खुद वो करना नहीं चाहते थे जो उनका कारेकाल रहा वो उतना प्रभावशा नहीं रहा। ग्रिययमंसरी होते हुए भी वह प्यूज़े मंतरी होते हुए भी उन्होंने वह काम उस नहीं करते होती है। और बहुस सरी नराजियां उस चेतर में उनके प्रती हैं। अच्छे लीडर के नाम से जानता है, वो वहाँ पर गए नहीं आज तक, क्या ये उनका दाइत नहीं था कि वहाँ पर जाके मिल के आए, क्या दुख को बाट के आए, अब जब वो साहू समाज के साथ ही ऐसा वेवार कर रहे है, जब उनके दुख सुख के साथ ही वो खड़े अच्छे नहीं है, तो वो अपनी दूसरी जो चीजे उसको कैसे अपना कर पाएंगे और ये उनका बहुत बड़ा ड्रॉप बैक था, कि वो अपने दाइत को पूरी अच्छी तरह नहीं नहीं लिवा पा रहे थी, साजा की बात करें, अभी आपने बेर्यानपूर की बात क बोलना चाहिए, जितना मांग लोगों की अपने नीता को लेकर के है, उतनी दिखाई नहीं पढ़ थी, तीसरी पार्टी की सक्रीता जादा बढ़ गई है, क्या पढ़ना चाहिए, कभी कभी क्या होता है, कि ग्राउड लेवल की जो रियालिटी रहती है, वो दिखाई नही ऑगी देखते हैं कि चुनाओ जैसे आगे बढ़ता जाता है, वो स्वरूप अलग अलग बढ़ते जाता है, तो अभी चुनाओ एक बच्चे के जैसे है, जैसे जैसे वो उपर होते जाएगा, वैसे उसकी खुबसूरती, वैसे उसका तेज, वैसे उसका मतलत आकरीती वो बढ़ाते चले जाएगा, तक हमारे को क्लियारिटी स्पष्ठ होगी, कि ये कैसा होने वाला और लेकिन, जो डौन की पकड रहती है, जो डौन में रहती है, वागे रहती है, और यह आखना रहती है अब अब की बार पच्छथ्तर पार क्या कहना जाएगेगे क्या ऐसे 75 पार करेंगी आप कि अपने जनता को ठक के 75 पार करेंगी क्या जनता आपको इसलिए वोड़ देगी क्या आपने अपराध की सीमा लंग दी अपराधियों को शरण दी है क्या जनता इस वजह से आपको बोलेगी कि आपने व्यापारियों को तंग करके रख दिया है कि आपने ब्रष्टाचार की सिमाइन लंग दी कि आपने शराब बंदी नहीं करी है अनुमित करम चारें का नहीं किया है आपने 15 सब इद्धा पैंचन नहीं दिये विद्वा पैंचन नहीं दिये आपने सवासाहता समों के बेरोजगारी बेरोजगार महिलाओं का करजा है वो माफ नहीं किया है क्या 22,000 रिडीटु इट महिलाओं का आपने रोजडार चीन लिया था क्या और आउट्सोर्सिंग ब प्रतिशत लोग ने ये बोला है कि हम अपने वर्तमान विधायक से ना खुश है तो क्या इस वज़ा से और इनका इंटर्नाल सब में भी हुआ था जिसमें से इनके जो 70 बातर जो विधायक हैं उसमें से 37 विधायक तो हा रहे थे और उनको पिरसे टिकेट दे दिया गया है आप गिन्वा आप लिखके लेगे जिए जितने इनके मंत्री थे छे से साथ मंत्री इनके 100 परसें खारेंगे मैं आपके चैनल में फिरसे बेट हूंगा जिस दिन तीम निसमर को जो रिजर्ट आएगा बट बैठूंगा और इस बात को आप याद रहे केंद्री मंत्रियों का गर्तमान में काफी दोरा देखा गया भारती जन्ता पाटी केंद्री मंत्री इन दिनों काफी दोरे लगा चुके हैं 36 गड़के क्या असुरक्षित महसूस कर रहे हैं असुरक्षित महसूस वो करता है जो गलत करा है सुरक्षित महसूस नहीं करता हो आप अगर मान दीजे कि जो टीम है टीम वर्क है हम टीम वर्क के इसाब से अगर किसी को एक्सपर्ट को बुलाते है या अनभोश आजा करते हैं तो ये असुरक्षा कहां से हो गई हमने गलत नहीं किया हमने कुछ गलत तो नहीं किया हम टीम तो खिलाडी ही कहलेंगे मैस तो खिलाडी ही कहलेंगे लेकिन कोच के अपनी एक भूमी का रहती है दर कौन रहा है तो दर अलग दूसरी पार्टिया रही है दूसरी पार्टिया इसलिए डर रही है क्योंकि उन्होंने गलत किया है और जो हमारी तैयारी है हम अपनी इतनी समेदन शिल्टा से रहा है तो उससे वो गवराट हो रही है उनको क्योंकि उन्होंने काम नहीं किया वो काम वो चुनाओं किसी और दम पे जीतना चाहते थे काम के दम पे जनता सब जानती है जनता ये देखती है कि आप क्या कर रहे हो जनता ये नहीं सुनती कि आप क्या कह रहे हो तुरुजी ले की बात करें, तो वर्तमान में चर्चाओं भी था, आप एक जाना पहचाना चहरे हैं, भरती जनता क्वाटी में काफी सक्री है, लंबी स्यवा भी दी है, आपके अपके ने फादर की अगर बात करें, वो भी राजनिति की परीपेक्षिती, आपका चहरा ही सा कमल का निशान, और ये कमल का निशान क्या है, कमल का निशान काम के प्रती जाना जाता है, और आज भी जो भी जनता, जो वोट देगी भरती जनता पार्टी को, वो उसके कामों को देख के देगी, जो 15 साल हमारा सूशाचन चला है, जो केमर के हमारे जो काम चल रहे हैं, उ उसके हिसाब से भारती जन्ता पार्टी को वोट पढ़ेंगे। मैं मानता हूं कि प्रत्याशी भी अपने आप में एक उसको देख के भी वोट पढ़ते हैं कि वह कितना सक्री है कितना ही है और दूसरी बात क्या मता है शाहिन जी कि कभी भी किसी चीज को पाने से ज्यादा ज करें या न नहें लिकिन हम लोग उस काम को कर सकते हैं कर भा सकते है ह् पूरी मारू कामना पूर्ण करें लेकिन पूर्ण कब होती है क्योंकि भगवान या माता यह नहीं चाहते हैं कि आप उनके भरोसे रहें आप उन पे विश्वास रखें यह चाहती है और वैसे ही जनता भी यही चाहती है कि आप हमारे भरोसे ना रहें हमारे पर विश्वास करें तब जाके विश्वास एक अलग चीज़ होती है भरोसा एक अलग चीज़ होती है तो हम किसी के भरोसे ना रहें भगवान भी चाहते हैं कि आप अपना काम करें या आप जब तक काम नहीं करेंगे तब तक आपको फन नहीं मिलेगा लेकिन आप विश्वास करें अपने कर्मों पर और कि आपको फन जरूर मिलेगा अगर आप काम करेंगे तो इसी शुब कामनाओं के साथ आप सभी को पुन आपको बहुत बहुत थन्यवाद हमारे स्टूडियो मैंने अपने अल्प समय में थुब असा समय हमें हमें दे लेकिए